हेलो दोस्तों, ये विजन IAS mains का क्वेश्चन है। ठीक है, देखिए इसमें क्वेश्चन बहुत इजी है और अगर समझ नहीं पाए और सही से प्रेजेंट नहीं कर पाए तो मार्क्स इसमें कट भी सकते हैं। ठीक है, लेकिन अगर सही से प्रेजेंट कर दिए, ये भी मैप बनाने वाला है, जहां मैप बनाने का गुंजाइश होता है, मतलब समझ जाइए कि फ्री में आपके पास एक से डेढ़ मार्क्स पड़े हुए हैं। ठीक है, देखिए क्वेश्चन, delta और जलोढ़ पंख के मध्य अंतर बताते हुए उनके निर्माण के लिए उत्तरदायी कारकों पर प्रकाश डालिए। delta का निर्माण कैसे होता है, जलोढ़ पंख के मध्य पहले अंतर बता दीजिए, दोनों का डिफरेंस बता दीजिए कि delta और जलोढ़ पंख में अंतर क्या है। ठीक है, delta का निर्माण कैसे होता है और उसके बाद जलोढ़ पंख का निर्माण कैसे होता है। ठीक है, एक तरह से पहला और सेकंड दो एस्पेक्ट में क्वेश्चन हो गया, तीसरा साथ ही इन दो इन दो निक्षेपात्मक भू आकृति प्रकारों के आर्थिक महत्व भी संक्षेप बताइए। तो इनका इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस क्या है ये तो अगर पता है तब तो इसमें दोस्तों साढ़े छह नंबर तक उठाए जा सकते हैं। देखिए शुरुआत मैंने कैसे किया है, कीवर्ड्स इन्होंने लिखा है कि delta और जलोढ़ पंख। देखिए इसमें कीवर्ड क्यों ये इन्होंने लिखा है कि एग्जाम किस टॉपिक पे क्वेश्चन पूछना चाह रहा है। ठीक है, UPSC किस टॉपिक पे क्वेश्चन पूछना चाह रहा है, तो कीवर्ड उसको कीवर्ड कहते हैं। तो कीवर्ड पहचानिए कि मेन मुद्दा क्या है। पता चले आप कॉपी भर दिए और यहाँ delta और जलोढ़ पंख के बारे में कोई आता पता ही नहीं है। ठीक है, तो देखिए जब नदियां अपने साथ जलोढ़, मृदा, कंकड़ आदि अपने साथ लेकर अपने अंतिम गंतव्य स्थान में उसे निक्षेपित करती है तो उसे delta कहते हैं, जैसे सुंदरवन delta, गिर delta. ठीक है, अब यहां पर इसमें कॉजेज लिखना था, write the causes of delta construction constructive, तो इन्होंने अच्छा प्रयास भी लिखा। अब देखिए jalodh pankh क्या है, jalodh pankh तब बनते हैं जब उच्च स्तर से बहने वाली धाराएं, नदियों की धाराएं निम्न ढाल वाले मैदानों में टूट जाती है। मतलब ऐसे करके यहाँ पर देखिए कैसे मैंने बोला आपको कि मान लीजिए कि ये पर्वत है तो यहाँ पर ऐसे ऐसे टूट जाती है। ठीक है, और अपने साथ ये गाद लेके धीरे धीरे, मतलब ये गाद लेके धीरे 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 बहती है, तो ये jalodh pankh हो गया। तो इस तरह से नहीं है तो रफ है, इस तरह से बनाएंगे तो यहाँ पर एक मार्क्स आपका हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद ये भारत का नक्शा दिखा दीजिए, यहाँ पर गंगा नदी है और यहाँ ब्रह्मपुत्र नदी है और यहाँ पर यहाँ पे सुंदरवन delta हो गया, यहाँ बता दीजिए तो एक नंबर दो नंबर यहाँ प्लस हो गया आपका, दो नंबर प्लस हुआ ना। तो इस तरह से, इस तरह से नहीं बनाना है कि ये ये तो बस एक रफ में है, तो वहां पे आप थोड़ा अच्छा बनाएंगे। अब आगे देखिए जलोढ़ jalodh pankh देखिए इसमें क्या है, थोड़ा सा मैंने इसे लंबा खींचा है, मैं इसे कम सब, इसकी मेरी प्रैक्टिस नहीं थी जलोढ़ पंख की, तो इसे मैंने मतलब सटीक वर्ड में डिफाइन नहीं कर पाया मैं, माफी चाहता हूँ, थोड़ा जुकाम हो रखा है मुझे। जब नदियां अपने साथ रेत, मिट्टी, चीका आदि लेकर आती है, लेकिन अधिक अवसाद के कारण आगे नहीं बढ़ पाती और उनके शाखाओं में और अनेक शाखाओं में बढ़ जाती है, उसे जलोढ़ पंख कहते हैं। ठीक है, इसका निर्माण जल की इसका निर्माण जल की गति मंद और ढाल की कमी के कारण होता है। ठीक है, इनका निर्माण कैसे होता है, और वाकई जल जलोढ़ पंख में जल की गति मंद हो जाती है और ढाल भी ऐसा देखा जाता है कि कमी रहती है।
देखिए इन्होंने सुझाव दिया jalodh pankh के निर्माण के जलधारा तथा जलवायु का भी अहम योगदान होता है, बिल्कुल होता है। अब देखिए यहाँ पर दोनों का कारण लिखना था, ठीक है, कारण से हम बच गए तो वहां पर मेरा एक मार्क्स कटा। मैप नहीं है तो दोनों में कारण एक मार्क्स कारण में कट गया, दो मैप नहीं बनाए तो तीन मार्क्स ऐसे कट गया। अब देखिए delta का आर्थिक महत्व, अत्यंत उपजाऊ हो जाते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके कारण उस आसपास के क्षेत्रों में अच्छी मात्रा में फसल उगाई जा सकती है। जैव विविधता, तो पृथ्वी के सर्वांगीण विकास के लिए बायोडाइवर्सिटी बहुत जरूरी है। पर्यावरण के लिए अनुकूलता, आज अभी इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन को लेकर पूरा वर्ल्ड त्राहिमाम त्राहिमाम कर रहा है, तो ये पर्यावरण के लिए भी काफी अनुकूल, अनुकूल है। इस क्षेत्रों में मछली पालन काफी लाभदायक होता है। देखिए इसमें चारों अच्छा पॉइंट दिया है मैंने, अच्छा प्रयास है, ये मुझे खुद भी पता है कि मैंने अच्छा पॉइंट लिखा है। तो देखिए यही क्वालिटेटिव पॉइंट्स, मतलब रिपीट नहीं हो रहा है, चारों अलग अलग, यह उपजाऊ के बारे में बात कर रहा है, ये बायोडाइवर्सिटी के बारे में बात कर रहा है, ये पर्यावरण के बारे में बात कर रहा है, इसमें रोजगार के बारे में बात हो रही है, चारों अलग अलग दिशाओं में बात कर रही है, सेक्टर्स के बारे में। तो ये एक तरह मार्क्स, मार्क्स को, आपके मार्क्स को एनहांस करता है। अब देखिए jalodh pankh के आर्थिक महत्व, अधिकांश ये बर्फीले क्षेत्र में पाए जाने के कारण संभवतः कृषि कठिन होती है, ठीक है। ये जैव विविधता के विकास में अपना योगदान देती है, ठीक है। अब इसके बारे में क्या एग्जैक्ट है उसमें मुझे नहीं पता था, इसलिए मैंने बचने का प्रयास किया। अब यहाँ फिर मेरी एक कमी है, देखिए साढ़े तीन मार्क्स मिले हैं, कैसे साढ़े छः तो कंफर्म मिलता है इसमें। यहाँ पर jalodh pankh का, यहाँ पे भी अगर हमें रफली मैप बना देते हैं कि मान लीजिए ये पर्वत है, ठीक है, ऐसे पर्वत है और यहाँ से नदियाँ निकल रही हैं धीरे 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 ऐसे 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 ऐसे, ठीक है, और यहाँ पे लिख देते हैं हम jalodh pankh, ठीक है, ऐसे jalodh pankh, तो एक नंबर ये मिल गया। और यहाँ पर अगर हम जो delta के बारे में है, यहाँ पर अगर हम इंडिया का मैप बना देते हैं और यहाँ से गंगा नदी आके यहाँ आई है और यहाँ लिख देते हैं सुंदरवन delta, ठीक है, यहाँ पे गिर delta, तो यहाँ पर भी मुझे एक मार्क्स मिल जाता, साढ़े तीन, साढ़े चार, साढ़े पाँच, और कारण लिखते, और यहाँ पे कंक्लूजन मैंने नहीं लिखा है, ठीक है। तो पर्यावरण, जैव विविधता सभी क्षेत्रों में delta और jalodh pankh का काफी अहम योगदान है। कुल मिलाकर प्रकृति ने जिस चीज का निर्माण किया है वह अपने आप में अतुलनीय है, उसमें किसी भी हिसाब से छेड़छाड़ नहीं करनी चाहिए। अगर आप उनको प्रोटेक्ट नहीं कर सकते हैं तो उनके बर्बाद करने का हक आपको नहीं है। ऐसा करके शॉर्ट में आप दे सकते थे, ठीक है। तो I hope ये डील अभी अच्छा लगा होगा, अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा। जो पढ़ने वाले हैं, जो मेंस को लेकर सीरियस है UPSC, उनको शेयर भी कर दीजिएगा, ठीक है। Thank you and best of luck to all of you.